हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे हिडन गुडविल का जो टॉपिक आपको मैंने लास्ट लेक्चर में छोड़ा था उसी लेक्चर को कंटिन्यू करेंगे। तो बच्चे आपको ध्यान होगा कि हिडन गुडविल का जो क्वेश्चंस आपने लास्ट में बनाया था उसी क्वेश्चन, उसी टाइप का क्वेश्चंस को आज हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं इस लेक्चर में। तो चलो सबसे पहले जो हिडन गुडविल का टॉपिक आपने पढ़ाया था याद ही होगा आपको, वैसा गुडविल जो कि हिडन है और आपको कैलकुलेट करके निकालने हैं। तो चलो बच्चे हिडन गुडविल से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस की और भी प्रैक्टिस करते हैं, और जब ये टॉपिक फिनिश हो जाएगा, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस फिनिश हो जाएगा, तब जाके न्यू टॉपिक रिवैल्यूएशन पे हम लोग पहुंचेंगे। तो एक क्वेश्चन लेते हैं, प्रॉब्लम नंबर 19, वो हिडन गुडविल से रिलेटेड है और उस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो बच्चे ध्यान देना, hidden goodwill problem number 19, Saloni and Srishti were partner in a firm sharing profit in the ratio of seven is to three. कितना रेशियो में? Seven is to three. Their capital were 2 lakh and rupees one lakh fifty thousand respectively. ध्यान देना बच्चे, their capitals were rupees 2 lakh, कितना से? तो रुपीज 2 लाख से, and rupees one lakh fifty thousand respectively. They admitted Aditi on 1st April 2013 as a new partner for 1/6 share in future profit. एक न्यू पार्टनर जिसका नाम है अदिति। क्या नाम है बच्चे? तो एक न्यू पार्टनर जिसका नाम है Aditi. On 1st April 2013 as a new partner for 1/6 share in future profit. 1/6 share in future profit. Aditi brought rupees 1 lakh as her capital. Aditi ने अपने कैपिटल के लिए फर्म में कितना पैसा लाती है वो? तो फर्म में वो अपने कैपिटल के लिए लाती है 1 लाख से। Calculate the value of goodwill of the firm and recorded necessary journal entry for the above transaction on Aditi's admission. बच्चे ध्यान देना, आपको क्या कैलकुलेट करना है? Calculate the value of goodwill of the firm, value of goodwill of the firm, record and record necessary journal entry for the above transaction on Aditi admission. तो पहला तो आपको कैलकुलेट करना है जो कितना हिडन गुडविल निकलेगा, और फिर जब ये समझ में आ जाए तो उसके बाद से आपको नेसेसरी जर्नल एंट्री कंप्लीट करना है। तो चलो बच्चे हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। प्रॉब्लम नंबर 19, प्रॉब्लम नंबर 19 लिखना स्टार्ट करो बच्चे। प्रॉब्लम नंबर 19। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, टोटल कैपिटल लिखना स्टार्ट कीजिए। Solution, total Capital of new firm, total capital of the new firm. तो बच्चे ध्यान देना, total capital of the new firm कितना से निकल जाएगा, on the basis of Aditi's capital. मैं लिख भी देता हूं, total capital of the new firm on the basis, on the basis of Aditi's capital, on the basis of Aditi's capital. तो बच्चे ध्यान देना, 1 lakh into eight by one, eight lakh से total capital of new firm on the basis of Aditi's capital, ये कितना हो गया, 1 lakh into eight by one, ये निकल के आ गया बच्चे कितना से, 8 लाख से। अब इसके बाद इसमें लेस करना है, less total combined capital, total combined capital of Saloni, उसके बाद कौन है, सृष्टि, सृष्टि और एंड अदिति, तीनों का कैपिटल को जोड़ना है बच्चे। आप देखेंगे यहाँ पे कितना कितना हो जाएगा, their capital where 2 lakh and 1 lakh fifty thousand, यहाँ जोड़िएगा 2 lakh plus 1 lakh fifty thousand plus 1 lakh, और ये निकल के आ जाएगा कितना से, 4,50,000 से। तो बच्चे यहाँ पे कितना हो जाएगा, ये निकल के आ गया 3,50,000 से। ये जो डिफरेंस निकला, कितना से डिफरेंस निकला बच्चे, तो टोटल ये कितना से, एक बार फिर से मैं दिखाता हूं आपको, ये टोटल कितना था पार्टनर का, न्यू 1 6 था। इसको थोड़ा सुधार लेंगे तो सिक्स बाय वन करेंगे तो ये 6 लाख निकलेगा, क्योंकि सिक्स, वन बाई सिक्स ही प्रॉफिट था। सिक्स लाख, सिक्स लाख में से फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड जाएगा तो ये बच जाएगा 1,50,000 से। तो बच्चे total required capital new partner का कितना था, वन बाई सिक्स ही था, आपने यहाँ पे वन बाई एट मैंने लिखा था, वह सिक्स बाई वन करना होगा तो 6 लाख निकल गया। Less total combined capital of Saloni, Srishti and Aditi 2 lakh 1 lakh fifty thousand plus 1 lakh, ये निकल के आ गया 4,50,000। 6 लाख में से 4,50,000 जाने के बाद ये बचा कितना से बच्चे, तो ये बच गया 1,50,000 से। कितना से, तो 1,50,000 से। अब इसमें से Aditi share in goodwill, Aditi ये गुडविल का अमाउंट है पूरे फर्म का गुडविल, Aditi share in goodwill, Aditi share in goodwill one lakh fifty thousand, ये निकल के आ गया अदिति शेयर इन गुडविल कितना से, वन लाख फिफ्टी थाउजेंड से। तो बच्चे इसमें रेशियो कितना, one lakh fifty thousand into one by six, इसका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो। तो ये टोटल अमाउंट कितना निकलेगा, तो टोटल अमाउंट निकल गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से। अदिति का हिस्सा कितना से गुडविल में, तो अदिति का हिस्सा निकल गया ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से। अब बच्चे जर्नल एंट्री की बात होगी तो नंबर वन की एंट्री सबसे पहले कैपिटल का कैश अकाउंट डेबिट कितना से, तो cash account debit one lakh to Aditi's capital account, to Aditi capital account कितना से बच्चे, तो ये निकल के आ गया वन लाख से। Cash account debit one lakh to Aditi capital account कितना से बच्चे, तो to Aditi capital account one lakh से। Next Aditi capital account debit, Aditi capital account debit, ये तो समझ में आ गया। तो बच्चे अब गुडविल के लिए, तो गुडविल का अमाउंट जो नहीं लाता है, ध्यान देना बच्चे, मैं फिर से रेक्टिफाई कर देता हूं। ये तो कैपिटल का अमाउंट आ गया cash account debit to Aditi capital. अब गुडविल का, तो गुडविल का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लाना चाहिए था, नहीं लाया, तो new partner को अदिति को करेंट अकाउंट को डेबिट करेंगे। तो एंट्री क्या हो जाएगा, Aditi current account debit, Aditi current account debit twenty five thousand से, Aditi current account debit twenty five thousand से टू, तो टू क्या हो जाएगा बच्चे, तो टू पहला पार्टनर कौन है, तो फर्स्ट पार्टनर है सलोनी एंड सृष्टि। तो Aditi current account debit twenty five thousand और फिर सलोनी एंड सृष्टि, ध्यान देना बच्चे किस रेशियो में, तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो यहां पे इस क्वेश्चन में सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या हो जाएगा, तो बच्चे ध्यान देना जो इसका ओल्ड रेशियो था वही इसका सेक्रीफाइसिंग रेशियो हो जाएगा। क्या था ओल्ड रेशियो, तो सेवन इस टू थ्री में, सेवन इस टू थ्री में ध्यान देना बच्चे। तो मैं यहां पे थोड़ा वर्किंग नोट कर देता हूं। वर्किंग नोट नंबर वन, इस ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को आप बांटोगे दो पार्ट में, तो पच्चीस हजार इंटू सेवन बाय टेन और फिर पच्चीस हजार इंटू थ्री बाय टेन, तो पच्चीस हजार इंटू सेवन बाय टेन ये कितना से सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड और फिर ये कितना से सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड से, seventeen thousand five hundred, seven thousand five hundred से। Aditi current account debit twenty five thousand to Saloni Capital account to Saloni capital account कितना से? 17,500 टू सृष्टि कैपिटल अकाउंट, तो to Srishti capital account 7,500 से। तो बच्चे ध्यान देना, Aditi current account debit 25,000 to Saloni capital account 17,500 to Srishti capital account कितना से? 7,500 से। तो इस प्रकार आप देख रहे हैं कि ये एंट्री कंप्लीट हो चुका है गुडविल के लिए। तो गुडविल में जितना सा हिडन गुडविल था, तो हिडन गुडविल टोटल फर्म का मैं इसको थोड़ा समराइज करना चाहता हूं आप, जिससे कि आपको आसानी से समझ में भी आएगा। तो बच्चे प्रॉब्लम नंबर 19 को आप ध्यान से देखना, टोटल कैपिटल गुडविल कितना से, टोटल गुडविल हिडन निकल चुका है 1,50,000। Aditi share in goodwill 1,50,000 into one by six, ये टोटल निकल के आ गया 25,000 से। तो पहला एंट्री जो होगा वो कैपिटल का, cash account debit 1 lakh to Aditi capital account कितना से बच्चे, तो ये 1 लाख से। अब वर्किंग नोट में आप देखोगे तो ट्वेंटी, इसका हिस्सा कितना से, तो इसका हिस्सा बच्चे कितना, तो यहां पे निकल गया न्यू पार्टनर जो अदिति है वन बाई सिक्स, तो one lakh fifty thousand into one by six ये निकल के आ गया 25,000 से। और फिर इस 25,000 को 25,000 को बांटा गया किस रेशियो में, सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो इस 25,000 को बांटा गया सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, तो 25,000 इंटू सेवन बाई टेन और 25,000 इंटू थ्री बाई टेन, तो 25,000 इंटू सेवन बाई टेन को 17,500 और फिर थ्री बाई टेन सात हजार पांच सौ। तो इसका जर्नल एंट्री क्या हो जाएगा बच्चे, ध्यान देना, अदिति करेंट अकाउंट डेबिट 25,000 से to Saloni capital account 17,500 to Srishti capital account कितना से 7,500 से। तो यहां पर ये क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुका है। तो चलो बच्चे अब आगे की ओर बढ़ते हैं हम लोग। 19 नंबर प्रॉब्लम तो समाप्त हो चुका है, नेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं। तो प्रॉब्लम नंबर 20 की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। प्रॉब्लम नंबर 20, बच्चे ध्यान देना, problem number 20, Karan and Varun were partners in a firm sharing profit and losses in the ratio one is to two. किस रेशियो में? One is to two. Their fixed capital were 2 lakh and 3 lakh respectively. दोनों का आपस में रेशियो कितना, तो 2 lakh and 3 lakh. On 1st April 16, Kishore was admitted as a new partner for 1/4 share in the profit. जो न्यू पार्टनर है किशोर, वो एडमिशन लिया और उसका आपस में प्रॉफिट कितना उसका, तो न्यू पार्टनर का प्रॉफिट है बच्चे one by four. Kishore brought rupees 2 lakh for his capital. Kishore brought rupees 2 lakh for his capital which was to be kept fixed like the capital of Karan and Varun. कितना से बच्चे, तो करण एंड वरुण। बच्चे ध्यान देना, कहता क्या है, Kishore brought rupees 2 lakh for his capital which was to be kept fixed like the capital. किस कैसा capital, fixed. Kishore acquired his share of profit from Varun. पूरा पूरा किससे, तो वरुण से।
यानी सेक्रीफाइसिंग पार्टनर यहां कौन हो गया? तो बच्चे सेक्रीफाइसिंग पार्टनर ओनली वरुण हो गया। इसके बाद देखना, calculate goodwill of the firm on Kishore admission and the new profit sharing ratio of Karan, Varun and Kishore. आपको न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो भी कैलकुलेट करने हैं। Also pass necessary journal entry for the treatment of goodwill on Kishore admission, considering that Kishore did not bring his share of goodwill premium in cash. ये गुडविल का पैसा नहीं लाया किशोर। तो चलो बच्चे हम लोग क्वेश्चंस को बनाना स्टार्ट करते हैं। प्रॉब्लम नंबर 20, कौन सा प्रॉब्लम? 20। आइए लिखना स्टार्ट करते हैं। Problem number 20, problem number 20, given that, क्या क्या क्वेश्चन में दिया हुआ है ये ध्यान देना बच्चे। Given that Kishore share, Kishore share one by fourth, Kishore capital, Kishore capital कितना से, तो किशोर का कैपिटल आ गया 2 लाख से। अब total required capital of the firm, total required capital, total required capital of firm on the basis of new partner capital, new partners capital equal to कितना से, तो 2 lakh into four by one equal to 8 lakh से, कितना से, तो ये निकल के आ गया 8 लाख से। 2 lakh into four by one eight lakh से। अब इसके बाद ध्यान देना बच्चे, existing total capital, existing total capital of Karan, Varun and Kishore, existing total capital of Karan, Varun and Kishore equal to 2 lakh plus 3 lakh plus 2 lakh equal to 7 lakh से, कितना से बच्चे, 7 लाख से। Existing total capital of Karan, Varun and Kishore ये निकल के आ गया कितना से बच्चे, तो ये निकल के आ गया 7 लाख से। अब गुडविल इक्वल टू, यहां लिखना स्टार्ट करो बच्चे, goodwill equal to तो goodwill equal to eight lakh minus seven lakh, ये निकल के आ गया कितना से, तो वन लाख से। गुडविल इक्वल टू कितना, तो goodwill equal to one lakh से। Kishore share in goodwill, Kishore share in goodwill equal to one lakh into one by four, ये निकल के आ गया कितना से बच्चे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से, पच्चीस हजार से। अब बच्चे ये तो निकल गया। अब यहाँ पे कौन पार्टनर से पूरा पूरा किशोर ले रहा है, तो केवल वरुण से ले रहा है। इसका मतलब सेक्रीफाइसिंग पार्टनर कौन होगा, केवल वरुण ही होगा। तो जो पार्टनर सेक्रीफाइसिंग रहता है उसी को हम लोग क्रिएट करेंगे। तो यहां पर हो जाएगा क्या, किशोर, क्योंकि गुडविल का पैसा तो लाया नहीं, ये हिडन गुडविल है, तो किशोर एंट्री क्या होगा बच्चे, ध्यान देना, Kishore current account debit twenty five thousand to Varun capital account, to Varun capital account कितना से बच्चे, तो to Varun capital account twenty five thousand. Kishore current account debit कितना से बच्चे, तो twenty five thousand to Varun capital account कितना से, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से। Kishore current account debit twenty five thousand से टू वरुण कैपिटल अकाउंट कितना से बच्चे, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से। अब ये रहा गुडविल, गुडविल कितना से, एट लाख माइनस सेवन लाख, ये निकल के आ गया one lakh. Kishore share in goodwill कितना से बच्चे, one lakh into one by four, ये निकल के आ गया पच्चीस हजार से। अब किशोर करंट अकाउंट डेबिट पच्चीस हजार टू वरुण कैपिटल अकाउंट कितना से, पच्चीस हजार से। तो आप देख रहे हैं इस प्रकार से ये क्वेश्चन भी आपका फिनिश हो चुका है। अब आप न्यू रेशियो निकालना है बच्चे, तो वर्किंग नोट में क्या कीजिएगा, मैं इधर निकाल देता हूं वर्किंग नोट, लिखना स्टार्ट करो बच्चे। वर्किंग नोट नंबर वन, पहला है करण, फिर है वरुण और फिर किशोर। तो ओल्ड रेशियो, कौन सा रेशियो बच्चे, ओल्ड रेशियो। ओल्ड रेशियो कितना, one is to two, one by three and two by three. New ratio कितना से बच्चे, ध्यान देना, न्यू रेशियो, तो न्यू रेशियो कितना से, तो ये तो हो गया वन बाय फोर और कुछ नहीं बोला है, पूरा पूरा किससे, वरुण से, तो वन बाय फोर किससे, तो वरुण से। तो वरुण का था कितना, टू बाय थ्री माइनस कर दीजिए वन बाय फोर, इसमें कहीं पर कोई चेंजिंग है नहीं, वन बाय थ्री। इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, तो twelve, three four, four into two eight minus three five by twelve. अब यहाँ पर भी ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दीजिए फोर से, तो फोर बाय ट्वेल्व, ये फाइव बाय ट्वेल्व इंटू यहाँ पर भी three by three, three by twelve, ये टोटल कितना आ गया बच्चे? तो टोटल आ चुका है four is to five is to three, four is to five is to three. ये क्या रेशियो बन गया? तो न्यू रेशियो बन चुका है four is to five is to three. Karan, Varun and Kishore, ये कौन सा रेशियो बन गया बच्चे? तो ये रेशियो बन चुका है four is to five is to three, new ratio बन चुका है। और यही क्वेश्चंस में आपसे डिमांड भी कर रहा है। क्या डिमांड कर रहा है बच्चे, ध्यान देना। तो डिमांड ये कर रहा है न्यू रेशियो कितना, तो four is to five is to three, ये रेशियो बन के रेडी है। तो चलो बच्चे मैं इसको थोड़ा सा शॉर्ट कर देता हूं, तब जाके और भी क्लियरफाई होगा आपका। तो सबसे पहले आप देखोगे क्या क्वेश्चंस में दिया हुआ क्या है। तो गिवन that किशोर का शेयर दिया है प्रॉफिट में वन बाय फोर, किशोर का कैपिटल दिया हुआ है टू लाख, तो on the basis of new partner जिसका नाम है किशोर, उसके बेसिस पे रिक्वायर्ड कैपिटल निकल चुका है कितना, एट लाख। और फिर एग्जिस्टिंग तीनों जितने भी पार्टनर है, ऑल पार्टनर, उसका सबका मिला के कैपिटल कितना, सेवन लाख। तो इसका मतलब एट लाख होता है on the basis of new partner, और ये सेवन लाख और एट लाख के बीच का डिफरेंस कितना से, तो बीच का डिफरेंस है बच्चे वन लाख से। और ये जो वन लाख निकला ये है आपका हिडन गुडविल। क्या है ये? तो ये है आपका हिडन गुडविल। तो गुडविल इक्वल टू कितना से, आप देख लें यहां पे मैं निकाल चुका हूं, एट लाख माइनस कर दीजिए सेवन लाख, ये निकल के आ गया वन लाख से। तो Kishore share in goodwill one lakh. अब किशोर, ये गुडविल जो वन लाख निकला हिडन गुडविल, ये तो पूरे फर्म का गुडविल है, लेकिन इसमें से किशोर का शेयर कितना से बच्चा, तो इसमें से किशोर का शेयर निकल जाएगा वन लाख इंटू किशोर का जो शेयरिंग प्रॉफिट रेशियो है वन बाय फोर, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से कितना से, तो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से। अब किशोर का करंट अकाउंट, क्योंकि कैपिटल का गुडविल का पैसा तो किशोर लाया नहीं है, हिडन गुडविल है, तो उस कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, न्यू पार्टनर जो नहीं लाया गुडविल का पैसा, Kishore current account debit twenty five thousand और टू क्रेडिट किसको करेंगे, सेक्रीफाइसिंग पार्टनर। तो यहां पे केवल इस क्वेश्चन में केवल वरुण ही सेक्रीफाइस कर रहा है, क्वेश्चन में सख्त इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है कि वरुण से ही किशोर ने लिया है, तो टू सेक्रीफाइसिंग पार्टनर कौन, वरुण कैपिटल अकाउंट ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से। अब इसके बाद देखना बच्चा, इसी क्वेश्चन में न्यू रेशियो भी आपसे मांग रहा है, तो चलो बच्चे मैं वर्किंग नोट में न्यू रेशियो निकाल दिया हूं। करण, वरुण एंड किशोर का ओल्ड रेशियो जितना था, फिर न्यू रेशियो में से न्यू रेशियो करण का इतना, फिर वरुण में से लेस कर दिया गया किशोर वाला प्रॉफिट, क्योंकि किशोर ने लिया वन बाई फोर, तो ये लेस करने के बाद जो आया फाइव, फाइव बाय ट्वेल्व से, तो सबका डिनोमिनेटर ट्वेल्व ट्वेल्व कर दिया गया, इसका भी डिनोमिनेटर ट्वेल्व ट्वेल्व कर दिया गया। तो अब ये नया रेशियो बन के आ गया four is to five is to three. तो इस प्रकार से आप देख रहे हैं कि ये क्वेश्चन आपका फिनिश हो चुका है। तो चलो बच्चे, इसी क्वेश्चन, इसी लेक्चर में अब हम लोग इस चैप्टर में न्यू टॉपिक जो है जिसका नाम है रिवैल्यूएशन ऑफ एसेट्स।
तो बच्चे मैं आपको रिवैल्यूएशन के बारे में बता दूं, आप पहले के लेक्चर में यानी पहले भी क्लासेस में जो पिछला चैप्टर था आपका profit sharing ratio existing partners का, उस समय भी revaluation of assets and reassessment of liability पढ़ चुके हैं और कुछ क्वेश्चंस बना चुके हैं। तो एडमिशन में भी जब कोई पार्टनर न्यू पार्टनर एडमिशन लेगा तो उसी वक्त एडमिशन से बिफोर हिसाब किताब करना पड़ेगा, कैलकुलेशन करना पड़ेगा, जितना भी बैलेंस शीट का, पुराने बैलेंस शीट का, ओल्ड पार्टनर का एसेट्स लायबिलिटी था उसका रिवैल्यूएशन एंड रीअसेसमेंट करना पड़ेगा। और ये जो रिवैल्यूएशन एंड रीअसेसमेंट होगा इससे रिलेटेड हो सकता है प्रॉफिट भी निकले, ये भी हो सकता है कि लॉस भी निकले। तो जैसे ही प्रॉफिट भी निकलेगा लॉस भी निकलेगा, प्रॉफिट या लॉस ऑन रिवैल्यूएशन, तो वो प्रॉफिट या लॉस ऑन रिवैल्यूएशन को हम लोग ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशियो में बांट देंगे। अब ध्यान देना बच्चे, revaluation of assets and reassessment of liability. If credit side of revaluation account is greater than debit side, it is profit on revaluation, and if debit side is greater than the credit side, it is loss on revaluation. तो लॉस भी हो सकता है रिवैल्यूएशन पे, प्रॉफिट भी हो सकता है। तो चाहे लॉस ऑन रिवैल्यूएशन हो या प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन हो, इसको हम लोग ओल्ड पार्टनर में ओल्ड रेशियो में बांटेंगे। तो चलो बच्चे, इसी से रिलेटेड एक फॉर्मेट भी है, आप यहां देख रहे हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट का, आप यहां पे लिख भी सकते हैं, मैं लिख देता हूं रिवैल्यूएशन अकाउंट। तो जब आप रिवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे तो कोई एसेट्स घट जाएगा, तो revaluation account debit to decrease in the value of assets, to increase in the value of liability, to increase the provisions, to unrecorded liability. अगर पहले से कोई लायबिलिटी ऐसा है जो रिकॉर्ड में ना हो, अब उस लायबिलिटी को आपको क्या करने हैं, अब उस लायबिलिटी को आपको रिकॉर्ड में करने हैं, तो जर्नल एंट्री हो जाएगा। क्या हो जाएगा बच्चे? तो revaluation account debit to unrecorded liability. इसी प्रकार से आप इधर देखेंगे increase in the value of assets, तो assets account debit to revaluation, फिर decrease in the value of liability, अगर लायबिलिटी का वैल्यू घटता है तो liability account debit to revaluation, और कभी-कभी decrease in the value of provision, अगर प्रोविजन का वैल्यू घट गया तो प्रोविजन को डेबिट करेंगे टू रिवैल्यूएशन अकाउंट। और अनरिकॉर्डेड एसेट्स, पहले से वो एसेट्स रिकॉर्ड में नहीं था, अब उस एसेट्स को आपको रिकॉर्ड में लाने हैं, जो भी नाम होगा उस अनरिकॉर्डेड एसेट्स का assets account debit to revaluation account. इस प्रकार से एक साइड हो गया डेबिट और दूसरा साइड क्या हो गया बच्चा, तो दूसरा साइड हो गया क्रेडिट। तो डेबिट और क्रेडिट में किसी साइड या तो क्रेडिट साइड ज्यादा बड़ा होगा या फिर डेबिट साइड बड़ा होगा, या तो प्रॉफिट निकलेगा या फिर आपको लॉस निकलेगा। तो चाहे प्रॉफिट निकले या फिर लॉस निकले, उस प्रॉफिट या लॉस को हम लोग बांट देंगे। किसमें बांटेंगे? तो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में हम लोग बांट देंगे। तो चलो बच्चे, अब हम लोग प्रॉब्लम नंबर 21 की बात करते हैं और प्रॉब्लम नंबर 21 को सॉल्व भी करते हैं।
Problem number 21, revaluation account. P and Q were partner having equal ratio to share profit and losses. Partner की संख्या कितना बच्चे? तो पार्टनर की संख्या है दो, एक का नाम है पी और दूसरे का नाम है क्या? तो दूसरे का नाम है क्यू। अब आपस में profit sharing ratio on thirty first March 18 their balance sheet was as follows, their balance sheet was as follows. ये रहा balance sheet, balance sheet as at thirty first March 18। बच्चे ध्यान देना, एक तरफ है आपका assets building 12,000, furniture and fitting कितना से 600 से, स्टॉक 5400, सनरी डेटर 3400, कैश है कितना 350, टोटल आ गया 21,750। और ये साइड में बच्चे कैपिटल पी का कितना 10,000, क्यू कितना बच्चे 5,000, 15,000 हो गया, सनरी क्रेडिटर कितना से 4,300, बिल्स पेबल 2,450, टोटल अमाउंट कितना से तो 21,750 से। ये बैलेंस शीट है। अब इसी बैलेंस शीट को थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और पढ़ते हैं। On first April 18 R was admitted. New partner कौन बच्चे? तो new partner R for 1/5 share on the following term. कितना प्रॉफिट में रेशियो चाहिए इसको? तो बच्चे इसको प्रॉफिट में रेशियो चाहिए 1/5। Are bring rupees 4,000 for his capital and 1,600 for goodwill. Are ने चार हजार रुपये 4,000 किस चीज के लिए लाया? कैपिटल के लिए लाया, और 1,600 जो लाया है वो गुडविल के लिए लाया। बच्चे ध्यान देना, half of the goodwill will be withdrawn by P and Q. तो हाफ पोर्शन गुडविल का पी एंड क्यू ने विड्रॉ भी कर चुका है, विड्रॉ कर लेगा। Assets are to be revalued as follows. अब एसेट्स का होना है क्या? तो बच्चे एसेट्स का होना है revaluation, increase in the value of building by 10%, building का वैल्यू 10% से आपको बढ़ाने हैं। Next, decrease in the value of stock by 5% और स्टॉक के वैल्यू 5% से कम करने हैं। And decrease in the value of furniture and fitting by 20%। तो डिक्रीज करने हैं वैल्यू किसका? फर्नीचर एंड फिटिंग का कितना परसेंट से? तो 20% से। 5% provision is to be made for doubtful debts. कहता है 5% आप प्रोविजन कर लीजिए डेटर पे, किस पे? तो डेटर पे 5%, 5% का प्रोविजन कर लीजिए doubtful debts. Pass necessary journal entry and prepare revaluation account in the books of account. Pass necessary journal entry and prepare revaluation account. Journal entry भी करने हैं आपको एंड रिवैल्यूएशन अकाउंट भी बनाने हैं। तो चलो बच्चे हम लोग क्वेश्चंस को बनाना स्टार्ट करते हैं। यहां तक तो बातें आपको समझ में 100% आ ही चुका है। अब क्वेश्चंस में सबसे पहले जो एंट्री होगा वो हो जाएगा क्या? Journal entry. तो चलो बच्चे आप जर्नल एंट्री करना स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद रिवैल्यूएशन अकाउंट भी बनाएंगे हम लोग। तो प्रॉब्लम नंबर 21 लिखना स्टार्ट कीजिए बच्चे। प्रॉब्लम नंबर 21, Problem number 21, solution, journal entry. ध्यान देना बच्चे, जर्नल एंट्री। अब सबसे पहला जर्नल एंट्री आप ध्यान देना, नंबर 1। तो यहां पे देखिएगा क्या, क्या हो जाएगा बच्चा, ध्यान देना, 4000 लाया है कैपिटल के लिए और 1600 लाया है गुडविल के लिए। कौन लाया कैपिटल का? आर। तो cash account debit, cash account debit 5600 to R capital account, to R capital account 4000 to premium for goodwill account, to premium for goodwill account कितना से बच्चे ध्यान देना 1600 से। तो क्या एंट्री हो गया? Cash account debit 5600 to R capital कितना से? To R capital 4000 to premium for goodwill account कितना से? 1600 से। अब अगर नरेशन की बात किया जाए तो बच्चे यहां पे नरेशन क्या हो जाएगा? Being goodwill and capital amount received. मैं लिख भी देता हूं, being goodwill and capital amount received, being goodwill and capital amount received. अब नंबर 2 की बात है, नंबर 2 में देखिएगा बच्चे ध्यान से, अब ये प्रीमियम फॉर गुडविल जो 1600 है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे किसमें? तो प्रीमियम फॉर गुडविल 1600 को डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ओल्ड पार्टनर में, किस रेशियो में? सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। तो यहां पे सेकेंड एंट्री हो जाएगा premium, premium for goodwill account debit, premium for goodwill account debit कितना से बच्चे? तो ये निकल के आ गया 1600 से। Premium for goodwill account debit 1600 से। अब यहां पे देखोगे बच्चे कौन क्या होगा, पी एंड क्यू, कौन कौन पार्टनर? पी एंड क्यू। ये रहा आपका पी एंड क्यू, किस रेशियो में? तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। कुछ नहीं क्वेश्चंस कर रहा है तो सेक्रीफाइसिंग रेशियो बच्चे, सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या हो जाएगा इसका? तो इक्वल था, तो इसका मतलब सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी इक्वल इक्वल हो जाएगा। तो premium of for goodwill account debit 1600 to P capital account, to P capital account 800 और फिर to Q capital account 800 से। Premium for goodwill account debit 1600 to P capital account 800 to Q capital account 800 से। बच्चे ध्यान देना, ये तो एंट्री हो गया, जो भी गुडविल का 1600 आया था वो 1600 गुडविल बढ़ चुका है। Premium for goodwill account debit 1600 to P capital 800 to Q capital 800। Number 3 का एंट्री अब ध्यान से देखना बच्चे, इसमें से आधा अमाउंट जो बोल रहा है वो विड्रॉ कर रहा है। यहां देख लीजिए, half of the goodwill will be withdrawn by P and Q in cash. आधा पैसा विड्रॉ कर लिया, जैसे ही आधा पैसा विड्रॉ करेगा एंट्री हो जाएगा क्या, P capital account debit, P capital account debit 400, Q capital account debit 400 to cash account. ये दोनों मिला के कितना से, तो दोनों मिला के निकल के आ गया 800 से। P capital account debit 400, Q capital account debit 400 to cash account 800 से। तो बच्चे ध्यान देना, premium for goodwill account debit 1600 to P capital 800 to Q capital 800, P capital account debit 400, Q capital account debit 400 to cash account 800 से आधा पैसा विड्रॉ कर लिया। अगर नरेशन की बात करें तो यहां पे बच्चे नरेशन हो जाएगा being partners withdraw, partners withdrawn half goodwill, आधा गुडविल विड्रॉ कर चुका है। P capital account debit 400, Q capital account debit 400 to cash account कितना से, 800 से। अब इसके बाद का पॉइंट देखते हैं बच्चे, नेक्स्ट क्या कहता है, रिवैल्यूएशन। तो रिवैल्यूएशन में ध्यान दीजिएगा, assets are to be revalued as follows, increase in the value of building by 10%। तो बिल्डिंग है कितना, 12,000 से, बारह, ट्वेल्व थाउजेंड का 10% कितना से बच्चे, तो 1200 से। तो बिल्डिंग की वैल्यू आपका बढ़ चुका है, तो जर्नल एंट्री हो जाएगा building account debit, entry note करना बच्चे, बिल्डिंग अकाउंट डेबिट 1200 से टू रीवैल्यूएशन अकाउंट 1200 से, building account debit 1200 to revaluation account कितना से, तो टू रीवैल्यूएशन अकाउंट 1200 से। ये बिल्डिंग का वैल्यू बढ़ चुका है, तो इसका नरेशन क्या हो जाएगा बच्चे, तो नरेशन हो जाएगा being increase the value of building. अब नेक्स्ट की बात ये करते हैं, बिल्डिंग के बाद decrease in the value of stock by कितना परसेंट, 5% से। तो स्टॉक कितना से था, 5400, तो 5400 का 5% निकालेंगे तो 50 का निकल के आ जाएगा कितना से, निकाल लीजिए बच्चे नंबर 5, Fifty four hundred into five percent, ये निकल के आ जाएगा टू सेवेंटी। तो revaluation account debit, revaluation account debit to stock account कितना से, to stock account, stock account कितना बच्चे, तो 270 से। Revaluation account debit to stock account कितना से स्टॉक हो जाएगा, तो बच्चे स्टॉक अकाउंट हो जाएगा 270 से। ध्यान देना। अब स्टॉक के बाद, स्टॉक के बाद और क्या बच गया बच्चा, stock by 5% and decrease in the value of furniture and fitting कितना से, 20% से। तो फर्नीचर एंड फिटिंग 600 का 20% 120 हो जाएगा। तो to furniture and fitting, to furniture and fitting, furniture and fitting 120 से। और फिर और देखिए क्या घट गया या बढ़ गया है, 5% provision is to be made for doubtful debts, debtor कितना से, तो डेटर है 3400, तो 3400 का 5% निकालेंगे तो 3400 का 5% निकल जाएगा 1, निकाल लीजिए एक बार 170, 3400 का 5% 170 से, कितना से बच्चे, तो ये 170 से। तो यहां पे आप लिखोगे क्या, to provision for bad debts, to provision for bad debts 170 से। तो ध्यान देना बच्चे, revaluation account debit to stock, to furniture and fitting, to provision for bad debts कितना से, 170 से। ये सबको मिला दीजिएगा तो टोटल अमाउंट कितना आ गया, 560 से। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट में ये चला गया। अब रिवैल्यूएशन अकाउंट में या तो प्रॉफिट होगा या लॉस होगा, इसको बनाने होंगे। तो आइए बच्चे हम लोग बनाते हैं रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर इधर बनाते हैं। रिवैल्यूएशन अकाउंट क्वेश्चन में भी पूछा हुआ है कि आपको रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर तैयार करने हैं। तो रिवैल्यूएशन अकाउंट, तो आइए बच्चे हम लोग रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर तैयार कर लें। रिवैल्यूएशन अकाउंट ये रहा पर्टिकुलर, और फिर इधर भी पर्टिकुलर्स। अब सीधा सीधा by building account, by building account, तो बच्चे ध्यान देना बाय बिल्डिंग अकाउंट ये निकल के आ गया कितना से, 1200 से। टू स्टॉक अकाउंट कितना से, टू स्टॉक अकाउंट 270 से। To furniture and fitting, to furniture and fitting To furniture and fitting account कितना से, तो 120 से। To provision for bad debts, to provision for bad debts account 170 से। To provision for bad debts account कितना से, तो to provision for bad debts account 170 से। तो इस प्रकार से ये आपका रिवैल्यूएशन अकाउंट रेडी हो चुका है। इधर टोटल जोड़ दीजिए 1200। अब इस 1200 में से माइनस करेंगे स्टॉक का 270, furniture and fitting 120, provision for bad debts 170, तो ये निकल के आ गया 640 से। तो to profit on revaluation, to profit on revaluation account transfer to, transfer to partners capital account, transfer to partners कितना, तो transfer to partners capital account, तो पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट कौन कौन, ध्यान दीजिए बच्चे, पी क्यू एंड आर। तो केवल पी एंड क्यू में जाएगा, ओल्ड पार्टनर में पी, तो माइनस करने के बाद 1200 में 270, 120, 170 माइनस होगा, तो ये निकल के आ गया 640 और इक्वल बांटना है तो 1/2, तो ये निकला कितना 320, फिर क्यू कितना से बच्चे, तो 640 इंटू वन बाई टू, ये भी निकल के आ गया 320, और ये दोनों को मिला दीजिए तो टोटल 640 से, और फिर ये टोटल कितना से 1200 से। तो इस प्रकार से ये भी एक एंट्री बन जाएगा profit on revaluation account debit. तो journal entry number 6, profit on revaluation, profit on revaluation account debit 640 to P capital account, to P capital account 320 to Q capital account 320 से। Profit on revaluation account 640 to P capital account 320 to Q capital account 320। तो बच्चे अगर नरेशन लिखना चाहें तो आप यहां नरेशन लिख सकते हैं, being profit and revaluation distributed in old partner in old ratio, सीधा सीधा नरेशन है। तो चलो बच्चे, अब जितना भी क्वेश्चंस का डिमांड था वो पूरा का पूरा डिमांड फिनिश हो चुका है, रिवैल्यूएशन अकाउंट भी आपने बना दिया, जर्नल एंट्री भी आपने कर चुके हैं। तो एक बार मैं क्वेश्चंस को फिर से समराइज कर देता हूं, ध्यान देना बच्चे, क्वेश्चंस को समराइज कर देता हूं। आप देखेंगे पूरा कंप्लीट क्वेश्चन, प्रॉब्लम नंबर 21। तो सबसे स्टार्टिंग में यहाँ पे थोड़ा मैं कलर भी चेंज कर देता हूं। आप देखोगे सबसे पहले कैपिटल का और प्रीमियम का पैसे आ चुके हैं। तो क्या से account debit to R capital to premium for goodwill कितना से 16, हंड्रेड से गुडविल का पैसा, आर कैपिटल कितना से? फोर थाउजेंड से। और फिर उसके बाद premium for goodwill account debit sixteen hundred to आप P capital to R capital, किस रेशियो में? सेक्रीफाइसिंग रेशियो में। यहां पर सेक्रीफाइसिंग रेशियो इक्वल ही है, इसीलिए 800 800। अब आधा पैसा, हाफ पैसे जो है गुडविल का वो विड्रॉ कर चुका है पी एंड क्यू दोनों पार्टनर, तो 800 का आधा हो जाएगा 400, P capital account debit 400, Q capital account debit 400 to cash account 800। Next आप रिवैल्यूएशन, बिल्डिंग का वैल्यू बढ़ चुका है कितना से? 1200 से, तो building account debit 1200 to revaluation account 1200। और फिर आप देखोगे क्या, यहाँ पे स्टॉक का value, furniture and fitting and provision for bad debts, ये वैल्यू घट चुका है डेटर का, तो revaluation account debit to stock account to furniture and fitting to provision for bad debts. और फिर आपने क्या किया, रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर तैयार किया, इधर आपका टोटल अमाउंट है 1200 और फिर ये साइड को माइनस करने के बाद टोटल प्रॉफिट बनता है 640 से। और जैसे ही टोटल प्रॉफिट बनता है 640 से, अब इस प्रॉफिट को दोनों पार्टनर में इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे और जैसे ही इक्वल इक्वल डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो ये निकल के आ जाएगा पी का कितना 640 forty into one by two three twenty और क्यू का कितना 640 forty into one by two three twenty से। अब आप देखोगे क्या, टोटल आ गया 640। चलो बच्चे यहां तक तो समझ में आ गया। Profit on revaluation account debit 640 to P capital 320 to Q capital 320 से। यहां तक में कहीं पर कोई डाउट नहीं है, जो भी प्रॉफिट निकला ये profit on revaluation account debit 640 to P capital account to Q capital account 320 320 से बढ़ चुका है। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चंस हो गया फिनिश। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे, तो प्रॉब्लम नंबर 22 को ध्यान से पढ़ते हैं। ध्यान देना बच्चे, प्रॉब्लम नंबर 22। अब ये प्रॉब्लम नंबर 22 क्या कहता है, आइए हम लोग इसको ध्यान से समझते हैं और इसको ध्यान से पढ़ते भी हैं। बच्चे ध्यान देना, C and D are partner in a firm sharing profit in the ratio of four is to one. दो पार्टनर है, कौन कौन पार्टनर? सी एंड डी। आपस में रेशियो कितना से, तो आपस में रेशियो है फोर is to one से। On thirty first March sixteen their balance sheet was as follows. Balance sheet दोनों तरफ दिया हुआ है, तो asset side cash debtor stock furniture plant and machinery two lakh sixty thousand और फिर लायबिलिटी साइड में आप देख लीजिए sundry creditor provision for doubtful debts four thousand से डेटर के अगेंस्ट में दिया हुआ है, थर्टी सिक्स थाउजेंड में फोर थाउजेंड दिया हुआ है प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स। तो नेट डेटर की बात किया जाए तो यहां पर टोटल बत्तीस हजार थर्टी टू थाउजेंड का ही डेटर निकलेगा। तो चलो बच्चे इसके बाद देखता हूं outstanding salary six thousand, general reserve कितना टेन थाउजेंड और कैपिटल सी का है वन ट्वेंटी एंड डी का कितना एट्टी, दोनों को मिला दीजिए तो ये टोटल कैपिटल हो गया टू लाख से और ये अमाउंट हो गया कितना से टू लाख सिक्सटी थाउजेंड से।
और इसके बाद देखना बच्चे ध्यान से, on the above date E was admitted for 1/4 share in the profit on the following term. अब क्या क्या है टर्म एंड कंडीशन बच्चे ध्यान देना। E will bring rupees 1 lakh as his capital and rupees 20,000 for his share of goodwill premium. अब 1 लाख तो कैपिटल के लिए आ रहा है, किसके लिए आ रहा है? तो 1 लाख कैपिटल का अमाउंट आ रहा है, और साथ ही साथ 20,000 किसके लिए? तो 20,000 जो है वो premium for goodwill, half of which will be withdrawn by C and D. इसमें से आधा जो पैसा है वो विड्रॉ कर लिया जाएगा, किसके द्वारा? सी एंड डी के द्वारा विड्रॉ कर लिया जाएगा। तो चलो बच्चे इसके बाद देखते हैं प्रॉब्लम नंबर 2 की बात करते हैं। नंबर 2 में कहता है debtor rupees 2000 will be written off as bad debts and a provision of 4% will be created on debtors और बैड एंड डाउटफुल डेट्स। 2000 का जो डेटर है वो कंप्लीट रूप से बैड डेट्स हो चुका है। तो बच्चे यहाँ ध्यान देना, टोटल प्रोविजन किया हुआ था 4000 की पैसे डूब सकता है, बैड डेट्स हो सकता है, प्रोविजन था जिसमें कंफर्म हो चुका है कि 2000 बैड हो चुका है, तो 4000 में 2000 एडजस्ट कर देंगे, रिमेनिंग 2000 का प्रोविजन बचेगा, और तब जाके नेट डेटर जितना बच जाएगा उसमें से फिर से क्रिएट करना है कितना percent, 4% will be create on debtor for bad and doubtful debts, 4% he create करना है। तो इसका एक एडजस्टमेंट आपको सीखना पड़ेगा। नेक्स्ट की बात करता हूं, problem number third, stock will be reduced by 2000, furniture will be depreciated by 4000 and 10% depreciation will be charged on plant and machinery. इस प्रकार से आपका दो तीन एसेट्स जो है कि वैल्यू जो है वो घट चुका है, तो एंट्री क्या बन जाएगा बच्चे, रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट टू ये सारे एसेट जो जो जिसकी जिसकी वैल्यू घट चुका है। इसके बाद का एडजस्टमेंट ध्यान देना। Number 4, investment of rupees 7000 not shown in the balance sheet will be taken into account. यह एक प्रकार का अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट हो गया, अनरिकॉर्डेड एसेट्स हो गया। तो investment account debit to revaluation account कितना से, 7000 से। नंबर 5 की बात करना बच्चे, there was an outstanding repair bill of rupees 2300 which will be recorded in the books. 2300 का अमाउंट जो है आउटस्टैंडिंग रिपेयर बिल है, तो जर्नल एंट्री क्या हो जाएगा, revaluation account debit to outstanding repair bill. और इसके बाद जर्नल एंट्री देख लीजिए आप क्या रिक्वायरमेंट है क्वेश्चंस का, prepare necessary journal entry for the above transaction in the books of the firm on E admission. आपको ई के एडमिशन के वक्त में जर्नल एंट्री करने हैं। तो चलो बच्चे, क्वेश्चंस तो आपने पढ़ ही लिया, अब इसका समाधान सॉल्यूशन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। किसके तरफ बढ़ते हैं, तो सॉल्यूशन के तरफ बढ़ते हैं। तो आइए इसका सॉल्यूशन हम लोग करते हैं बच्चे, ध्यान देना इसका सॉल्यूशन क्या होगा, तो लिखना स्टार्ट कीजिए। सबसे पहले Problem number 22, problem number 22 लिखना स्टार्ट करो बच्चे। प्रॉब्लम नंबर 22 सॉल्यूशन, आपसे केवल जर्नल एंट्री मांग रहा है, तो जर्नल एंट्री फॉर्मेट में नहीं बनाते हैं, ऐसे ही डायरेक्ट मैं बना देता हूं, फॉर्मेट तो आप जान ही रहे हैं। नंबर 1, सबसे पहले आप ये देखिए बैलेंस शीट में है जनरल रिजर्व, कितना से, तो 10,000 का जनरल रिजर्व ये बढ़ जाएगा किसके बीच में, तो बढ़ जाएगा सी एंड डी के बीच में, कितना कितना, फोर इस टू वन में। तो ये रहा 10,000, तो 10,000 into four by five, ten thousand into one by five, ये निकल के आ गया 8,000, और बच्चे ये निकल के आ गया कितना से, 2,000 से। तो पहला जो नंबर एंट्री होगा, नंबर 1 की बात करता हूं, general reserve, general reserve account debit 10,000 to C capital account, to C capital account 8,000 to D capital account 2,000 से। General reserve account debit 10,000 to C capital account 8,000 to D capital account eight thou-, 2,000 से। अब बच्चे नरेशन की बात अगर किया जाए तो नरेशन क्या हो जाएगा, being general reserve distributed in old partner in old ratio. अब चलो बच्चे नंबर 2 की बात करते हैं हम लोग। नंबर 2, अब नंबर 2 में ध्यान देना बच्चे और क्या बढ़ सकता है यहाँ पे, तो देखते हैं और क्या है बटने लायक। तो नंबर 2 की बातें तो आप यहाँ देखेंगे कैपिटल के लिए कितना लाया, तो कैपिटल के लिए 1,20,000 जो है गुडविल, तो 1,20,000। तो cash oblique bank account debit, cash oblique bank account debit कितना से बच्चे, तो 1,20,000 से। Cash oblique bank account debit 1,20,000 to E capital account, to E capital account कितना से, 1 लाख से। और फिर हो जाएगा to premium for, to premium for goodwill account, to premium for goodwill account कितना से, तो to premium for goodwill account 20,000 से। Cash oblique bank account debit 1,20,000 to E capital account 1 lakh to premium for goodwill account कितना से बच्चे, तो 20,000 से। अब नरेशन की अगर बात करेंगे, being Being capital and goodwill amount received. Being capital and goodwill amount received, cash oblique bank account debit one lakh twenty thousand to E capital one lakh से to premium for goodwill account कितना से, तो ट्वेंटी थाउजेंड से। चलो बच्चे इसमें से हाफ पैसे जो है गुडविल का वो निकाल चुका है, तो नंबर थ्री की बात करिएगा तो premium, premium for goodwill account debit, premium for goodwill account debit twenty thousand to बांटते हैं हम लोग, तो premium for goodwill account debit किसमें किसमें बांटेंगे, P and Q, C and D में बांटेंगे, ओल्ड पार्टनर में किस रेशियो में बांटेंगे, तो ओल्ड रेशियो में बांटेंगे। तो चलो बच्चा यहाँ पे क्या है रेशियो, तो यही जो ओल्ड रेशियो है फोर इस टू वन, यही इसका सेक्रीफाइसिंग रेशियो भी है, क्योंकि हम लोग सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांटते हैं। तो यहाँ पे गुडविल का अमाउंट है ट्वेंटी थाउजेंड, तो मैं यहाँ लिख भी देता हूँ ट्वेंटी थाउजेंड को जब बांटेंगे हम लोग तो एक निकल के आ जाएगा फोर बाई फाइव और दूसरा निकल के आएगा वन बाई फाइव, ये निकल के आ जाएगा कितना से फोर थाउजेंड, फिर ये निकल के आ जाएगा कितना से सिक्सटीन थाउजेंड से। तो premium for goodwill account twenty thousand to C capital account, to C capital account sixteen thousand to D capital account, to D capital account कितना से बच्चे, तो फोर थाउजेंड से, to C capital account sixteen thousand to D capital account four thousand से। आप अगर इसका नरेशन लिखना चाहते हैं बच्चे तो नरेशन क्या हो जाएगा, तो नरेशन हो जाएगा being goodwill distributed between C and D in sacrificing ratio four is to one. अब इसमें से हाफ पैसे को विड्रॉ कर लिया है। नंबर फोर की बातें कीजिए तो C capital account debit, C capital account debit half पैसे तो एट थाउजेंड, फिर D capital account debit, D capital account debit कितना से बच्चे, तो ये निकल के आ गया two thousand to cash oblique bank account, to cash oblique bank account कितना से, तो ये निकल के आ गया टेन थाउजेंड से, to cash oblique bank account ten thousand से। तो चलो बच्चे नरेशन में, नरेशन में क्या लिखा जाएगा, बीइंग पार्टनर्स विड्रॉ, क्या लिखा जाएगा, being partners withdraw half amount of goodwill. अब नंबर फाइव की बात करते हैं, देखते हैं कि नंबर फाइव में क्या क्या है और हाफ पैसे तो निकाल ही चुके हैं। तो चलो बच्चे एडजस्टमेंट एंट्री पे, एडजस्टमेंट एंट्री क्या कहता है, डेटर, नंबर सेकंड की बातें हैं डेटर, तो डेटर में टू थाउजेंड कंफर्म बैड डेट्स हो चुका है, जबकि यहाँ प्रोविजन किया गया था कितना से, तो प्रोविजन किया गया था फोर थाउजेंड से। तो चलो एंट्री कंफर्म जो डेटर बैड डेट्स हो चुका है उसका एंट्री हो जाएगा Bad debts account debit, bad debt जो कंफर्म हो चुका है उसमें कहीं पे कोई डाउट है ही नहीं। Bad debts account debit 2000 to debtor account 2000, bad debts account debit 2000 to debtors account कितना से? 2000 से। अब ये कंफर्म वाला बैड डेट्स है, bad debts account debit 2000 to debtors account कितना से बच्चे? तो टू डेटर्स अकाउंट 2000 से, ये कंफर्म वाला। अब ये जो बैड डेट्स हुआ है पहले से जो प्रोविजन किया हुआ है 4000 उसमें एडजस्ट कर देंगे। तो नंबर 6 वाला एंट्री क्या हो जाएगा? Provision for, provision for bad debts account debit, provision for bad debts account debit 2000 to bad debts account, to bad debts account कितना से बच्चे? तो ये निकल के आ गया 2000 से। Provision for bad debts account debit 2000 to bad debts account कितना से बच्चे? तो ये निकल के आ गया 2000। अब ध्यान देना नंबर 7, तो नंबर 7 में थोड़ा सा वर्किंग नोट भी आपको समझना होगा, मैं वर्किंग नोट समझा देता हूं बच्चे, ध्यान देना। टोटल डेटर था कितना से? तो टोटल डेटर था 36,000 से। कितना से? तो लेस प्रोविजन, तो प्रोविजन यहां पे क्वेश्चन में ध्यान देना बच्चे, तो टोटल डेटर था कितना से? डेटर है 36,000, लेस प्रोविजन कितना? प्रोविजन है 4,000 से, तो इस प्रोविजन 4,000 में 2,000 कंफर्म हो चुका है, तो प्रोविजन अब घट के कितना हो गया? 2,000। तो मैं यहां पे लेस करके आपको बताता हूं वर्किंग नोट में, लेस प्रोविजन, तो प्रोविजन फॉर बैड डेट्स कितना से प्रोविजन 2000, ये ओल्ड वाला है, पुराना वाला जो बच चुका है। अब ये बच गया 34,000 नेट डेटर, तो नेट डेटर कितना से 34,000। तो इसी में न्यू प्रोविजन क्रिएट करेंगे, तो new provision, new provision for bad debts, तो new provision for bad debts कितना में? तो 34,000 का कितना परसेंट, आप एक बार यहां पे परसेंटेज देख लें। तो बच्चे यहां पे एक बार आप परसेंटेज देखोगे कितना हो जाएगा, तो नंबर 2 की बातें करते हैं तो यहां पे परसेंटेज 4% से। तो आइए एक बार हम लोग कैलकुलेशन कर लेते हैं, नंबर कितना से बच्चे? तो 4% से, तो इसका कैलकुलेशन हो जाएगा 4%, तो 34,000 का 4% 1360। अब टोटल प्रोविजन ये तो हो ही चुका है, अब डिक्रीज पहले से कितना प्रोविजन बच चुका था पुराना वाला 2000, अब नया प्रोविजन कितना हो गया न्यू थर्टीन वन थाउजेंड थ्री सिक्सटी, तो डिक्रीज कर गया, तो decrease in, decrease in provision for Bad debts, decrease in provision for bad debts, ये निकल के आ गया two thousand minus one three six zero six forty से, कितना से? सिक्स फोर्टी से। तो जर्नल एंट्री हो जाएगा provision for bad debts account debit to revaluation account, जो घट चुका है तो यहां एंट्री लिख लीजिए provision for bad debts account debit, provision for bad debts account debit six forty to revaluation account, to revaluation account six forty से। अब ये एंट्री समझ में आ चुका है बच्चे, न्यू जो डिक्रीज हो गया प्रोविजन। अब अगला पॉइंट देखिए क्या कहता है और कितना लेस होता है, कौन सा एसेट्स डिक्रीज होता है। इन्वेस्टमेंट सेवन थाउजेंड पहले से रिकॉर्ड में नहीं था, अब रिकॉर्ड करना है, तो जर्नल एंट्री हो जाएगा नंबर एट में इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट। नोट करना बच्चे, इन्वेस्टमेंट अकाउंट डेबिट कितना से? सेवन थाउजेंड से, टू रिवैल्यूएशन अकाउंट सेवन थाउजेंड से। Investment account debit seven thousand to revaluation account कितना से? सेवन थाउजेंड से। अब इसके बाद का टॉपिक देखते हैं बच्चे, ध्यान से देखना। अब नेक्स्ट है आपका नंबर फाइव की बात है, there was an outstanding repair कितना? ट्वेंटी थ्री हंड्रेड से आउटस्टैंडिंग रिपेयर बिल। तो आइए बच्चे इसका एंट्री कर दें हम लोग। Number nine, revaluation account debit, revaluation account debit twenty three hundred to outstanding repair bill, outstanding repair bill account twenty three hundred से। अब ये निकल चुका है, लायबिलिटी क्रिएट हो गया आउटस्टैंडिंग रिपेयर बिल। और देखते हैं क्या कहता है क्वेश्चंस में। तो क्वेश्चंस में और भी कुछ रह गया क्या? तो नहीं, क्वेश्चंस में तो और कुछ नहीं दिख रहा है। तो चलो बच्चे यहां तक तो कुछ नहीं दिख रहा है, एक छूट गया। क्या छूट गया बच्चे, यहां ध्यान देना। नंबर थर्ड का stock will be reduce two thousand, ये भी एंट्री छूट चुका है। और फर्नीचर will be depreciated, चलिए इसका एंट्री कर दें हम लोग। तो एंट्री हो जाएगा क्या, नंबर टेन। तो revaluation account debit, revaluation account debit to stock account, to stock account, revaluation account debit to stock account कितना से? टू स्टॉक अकाउंट। तो बच्चे ध्यान देना, स्टॉक अकाउंट है टू थाउजेंड और फर्नीचर कितना से? चार हजार से। तो टू स्टॉक अकाउंट टू थाउजेंड से और फिर टू फर्नीचर अकाउंट फोर थाउज़ेंड से। फर्नीचर अकाउंट कितना? फोर थाउज़ेंड अब इसके बाद देखना बच्चे ध्यान से, डेप्रिसिएशन कितना से, तो डेप्रिसिएशन है and ten percent depreciation will be charge on plant and machinery. तो प्लांट एंड मशीनरी कितना से, तो आप ऊपर में देखोगे प्लांट एंड मशीनरी बच्चे एट्टी थाउज़ेंड, एट्टी थाउज़ेंड का टेन परसेंट कितना हो जाएगा, एट्टी थाउज़ेंड का टेन परसेंट हो जाएगा एट थाउज़ेंड से। कितना से बच्चे? एट थाउज़ेंड से। तो to plant and machinery, to plant and machinery eight thousand से। अब ये टोटल कितना से? फोर्टीन थाउज़ेंड से। Revaluation account debit fourteen thousand, to stock account, to furniture account, to plant and machinery eight thousand से। नरेशन क्या होगा? तो नरेशन में being stock, furniture, plant and machinery decrease by two thousand, four thousand and eight thousand respectively. अब ये सारा का सारा हो चुका है। लास्ट एंट्री या तो प्रॉफिट ऑन रिवैल्यूएशन होगा या लॉस ऑन रिवैल्यूएशन होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, एक रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर बनाते हैं। तो जब आप बनाएँगे रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर बच्चे, तो ध्यान देना रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर फॉर्मेट तैयार कीजिए, रिवैल्यूएशन अकाउंट। अब इस रिवैल्यूएशन अकाउंट में कोई वैल्यू घट गया होगा, कोई वैल्यू बढ़ गया होगा। तो आइए बच्चे हम लोग इसको लिखना स्टार्ट करते हैं। टू स्टॉक, इधर लिखिए टू स्टॉक रिवैल्यूएशन में कितना से, तो ये टू थाउज़ेंड से। फिर उसके बाद टू फर्नीचर, तो फर्नीचर की वैल्यू घट गया है कितना से बच्चे, तो फर्नीचर की वैल्यू घट चुका है फोर थाउज़ेंड से। फिर उसके बाद देखना टू प्लांट एंड मशीनरी, तो टू प्लांट एंड मशीनरी कितना से बच्चे, तो to plant and machinery eight thousand से। To outstanding repairs bill, to outstanding repairs bill कितना से बच्चे, तो ट्वेंटी थ्री हंड्रेड से। बाय, तो बाय क्या हो जाएगा, provision for bad debts, by provision for bad debts ये है आपका सिक्स फोर्टी। फिर by investment account, by investment account कितना से बाय इन्वेस्टमेंट अकाउंट बच्चे, सेवन थाउज़ेंड से। अब यहां पे टोटल को ऐड कीजिए, तो टोटल अमाउंट ऐड होने के बाद सिक्सटीन थाउज़ेंड थ्री हंड्रेड, तो लॉस हो गया by loss on revaluation account, by loss on revaluation account transfer to old partners.
सी, तो सी का देख लीजिए कितना से total by loss on revaluation account transfer to old partner. C का देखिएगा टोटल अमाउंट कितना, तो टोटल आ गया एट, एट सिक्स माइनस करके eight six six zero into four by five equal to six nine two eight. और फिर डी का देखिएगा बच्चे eight six six zero into one by five, ये टोटल आ गया वन सेवन थ्री टू। ये टोटल अमाउंट कितना से eight six six zero, total amount कितना से सिक्सटीन थाउजेंड थ्री हंड्रेड से। तो चलो बच्चे इसका देखते हैं हम लोग लॉस ऑन रिवैल्यूएशन अब बढ़ चुका है सी एंड डी, तो जर्नल एंट्री हो जाएगा C capital, C capital account debit, D capital account debit, बच्चे ध्यान देना डी कैपिटल अकाउंट डेबिट, तो सी कैपिटल अकाउंट डेबिट कितना से six nine two eight, six nine two eight, और फिर डी में कितना से one seven three two, one seven three two two loss on revaluation account, to loss on revaluation account, ये दोनों अमाउंट मिला के eight six six zero, eight six six zero. तो आप देख रहे होंगे C capital account debit six nine two eight, D capital account debit one seven three two, to loss on revaluation account eight six six zero. तो बच्चे इस प्रकार से ये क्वेश्चन आपका फिनिश हो चुका है। मैं इसको एक बार समराइज कर देता हूं जिससे आपको समझने में भी आसानी होगी। तो प्रॉब्लम नंबर 22, प्रॉब्लम नंबर कौन से बच्चे, तो प्रॉब्लम नंबर 22 आप देखेंगे जर्नल एंट्री। तो सबसे पहले जनरल रिजर्व जो था क्वेश्चन में उसको बांट दिया गया, फिर गुडविल का और कैपिटल का पैसे लाए थे तो उस cash account debit to E capital to premium for goodwill, और फिर उसके बाद प्रीमियम फॉर गुडविल को ओल्ड पार्टनर में सेक्रीफाइसिंग रेशियो में बांट चुके हैं। एंड फिर इसके बाद ध्यान देना तो सी कैप आधा पैसा विड्रॉ कर लिया गया, तो C capital account D capital account debit to cash, bad debts account debit to debtor, और provision for bad debts account debit to bad debts, ये हो चुका है। अब नेक्स्ट की बात करता हूं तो provision for bad debts account debit to revaluation account 640, investment account debit to revaluation, revaluation account debit to outstanding repair bill 2300 से, और कोई भी एसेट्स की वैल्यू जब घट जाता है तो revaluation account debit 14,000 to stock, to furniture, to plant and machinery. और फिर जब आपका देखिएगा रिवैल्यूएशन अकाउंट का एक लेजर बनाइएगा तो वहां से निकल के आ जाएगा लॉस, उस लॉस को C capital account debit, D capital account debit to loss on revaluation account, इस प्रकार से ये आ गया लॉस। और जैसे ये इस प्रकार से लॉस आ गया तो अब आपका क्वेश्चन आपने क्या किया, एंट्री कर दिए C capital account debit, D capital account debit to loss on revaluation बांट चुके हैं।
तो चलो बच्चे एक बार वर्किंग नोट भी देख लें। तो टोटल डेटर कितना था, थर्टी सिक्स थाउजेंड, प्रोविजन दो हज़ार से एडजस्ट होकर लेस होने के बाद थर्टी फोर थाउजेंड, तो न्यू प्रोविजन कितना वन थ्री सिक्स जीरो, और पहले से कितना तो टू थाउजेंड था प्रोविजन, लेस एडजस्ट होके चार्जर में दो हज़ार, तो कंफर्म बैड डेट्स हो गया था। तो प्रोविजन तो दो ही हज़ार बचा था, तो उस दो हज़ार में से one three six zero new provision को लेस करने के बाद अब ये सिक्स फोर्टी से प्रोविजन घट गया। तो जर्नल एंट्री क्या, तो प्रोविजन जब घट गया तो provision for bad debts account debit to revaluation account six forty से। तो चलो बच्चे इस प्रकार से ये क्वेश्चंस हो गया फिनिश। अब आप देख रहे होंगे बहुत सारे क्वेश्चंस इस टाइप का आप और भी प्रैक्टिस में करवाऊंगा, और आप भी घर पे जाके अच्छे से इस क्वेश्चंस को फिर से रीप्रैक्टिस करो बच्चे, और तब जाके आपका धीरे-धीरे ये चैप्टर कंट्रोल भी होगा। तो चलो बच्चे मैं यहां तक आपको प्रैक्टिस करवा चुका हूं। अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में न्यू टॉपिक के साथ, और भी बहुत सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कराएंगे। Thank you, bye bye.